जिसका सबको बेसब्री से इंतजार था, वो घड़ी आखिरकार आ ही गई। केसरगंज सीट से बृजभूषण के चुनाव लड़ने पर सस्पेंस खत्म हो गया। बीजेपी ने फाइनली बृजभूषण सिंह का टिकट काट दिया है, पर यहीं पर बीजेपी ने दूसरा बड़ा दाव भी खेला है। दाव है बृजभूषण सिंह के बेटे को टिकट देना। आखिर बीजेपी ने ये दाव क्यों खेला, इसको समझना बेहद जरूरी है। असल में बीजेपी नहीं चाहती थी कि लोगों के बीच चुनाव के दौर में कोई भी गलत मैसेज जाए, इसलिए बीजेपी ने बड़ी सफाई से एक तरफ टिकट काटा भी और दूसरी तरफ उन्हीं के वारिस बृजभूषण के छोटे बेटे करण सिंह भूषण को टिकट भी दे दिया। राजपूत फैक्टर की वजह से भी बृजभूषण के बेटे को टिकट देना बीजेपी की मजबूरी थी, वरना राजपूत वोट बीजेपी से छिटक सकता था। आपको जानकारी दे दें कि बृजभूषण सिंह पर महिला पहलवानों के यौन शोषण के आरोप लगे थे, जिसके बाद उन्हें WFI के पद से हटा दिया गया था और अब बीजेपी ने उनका टिकट भी काट दिया है। हालांकि अब बाहुबली की विरासत उनके बेटे को देने की कोशिश की गई है। ये कितना सही है, कितना गलत, क्या है इस पर आपकी राय comment सेक्शन में जरूर बताएं।